आज की वीडियो स्पेशली उन वीवर्स के लिए है जिन्होंने अभी अभी कुकिंग करना स्टार्ट किया है या फिर कुछ टाइम से वह कुकिंग कर तो रहे हैं लेकिन प्रॉपर पता नहीं होने की वज़ा से उन्हें अपने कुकिंग में कुछ कमी लगती है तो क्या चीज़ें कैसे करनी है ताकि जो भी वो बनाएं उसे परफेक्शन के साथ बना पाएं तो चलिए देखते हैं टिप्स आपके कितने कामा सकते हैं मूली प्रांथा बनाने के लिए सबका तरीका अलग-अलग होता है कुछ लोग इसको डबल रोटी में बनाते हैं यानि कि उसकी फिलिंग जो करते हैं दो रोटियां बनाने के बाद उसको अपस में जौइन कर देते हैं और उस तरह से बनाते हैं लेकिन सिंगल रोटी में बनाया गया प्रांठा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में लेकिन अगर उसकी फिलिंग इस तरह से निकल जाती है तो यह बहुत ही इरिटेटिंग होता है क्योंकि बार-बार फिलिंग निकल जाने की वज़ा से वो हर जगा चेपकती है जिससे की प्रांठी का ट बनाना भी बताया था सेम एसे मैंने लौकी को भी क्रश करके उसका पानी इस तरह से निकाला था क्योंकि यह चीज़ें बहुत ज्यादा जूसी होती है तो बहुत पानी चोड़ती है जब हम इनके पकौड़े बनाते हैं या फिर प्रांठे बनाते हैं तो मेक शोर कि आपन गरम मसाला डाला है लेकि मैंने सॉल्ट इसमें नहीं डाला है अभी मेरे कहने का मतलब है जो भी मसाले आप डालते हैं वैसे ही डालने हैं सॉल्ट को छोड़के सॉल्ट अभी हम नहीं डालेंगे तो यही एक ट्रिक है कि कब हमने सॉल्ट एड़ करना है ताकि हमारे मूली क हम एककटोरी में अलग से निकालेंगे और उसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा सौल्ट तो इस टाइम पे हमने सौल्ट एड़ करना है अगर हम सौल्ट पहले एड़ कर देते हैं सारी फिलिंग में तो प्रांठे बनाते मूली अपना पानी छोड़ देती है जिसकी विएसे सार प्रांठे के लिए तो ऐसे ही फिलिंग करनी है बहुत ज़्यादा प्रेस करने की इसको जरूरत नहीं है हलका हलका रोल करेंगे और इसमें सुखा अटा लगाएंगे और जैसे चपाती रोल होती है बिल्कुल वैसे ही मूली का प्रांठा रोल होता हुआ चला जाएगा चि जाएगा उसे पलटते जाएंगे और ब्रेश की सहाता से इस पर ओल लगाएंगे और आपका प्रांठा रेडी हो जाएगा सेकिंड टिप इस हाउ टु बॉइल वाइट चना चने बॉइल करना कोई मुश्किल काम नहीं है लेकिन जब हम रेस्टुरेंट में चने खाते हैं तो उसका कलर थोड़ा डिफरेंट होता है तो वह कलर किस तरह से आता है चलिए वह देखते हैं वाइट चना को बॉइल कर साथ ही में एक काम हमें ऐसा करना है जिससे की चने में बहुत अच्छा कलर आएगा तो पहला काम तो हम यह कर सकते हैं कि चाय पती को किसी मलमल के कपड़े में बान देंगे और जब हम चने बॉइल करेंगे तो उसमें उसको डाल देंगे या फिर आमला को अगर आप सुखा आता है तो चने बॉइल हो चुक हैं हाई फ्लेम पे विसल आने तक इनको पकाना है उसके बाद फ्लेम लोग कर देना है 20 मिनट के बाद फिर आपने फ्लेम आफ कड़ेना है तो बहुत ही अच्छे चने बॉइल हो जाते हैं इतने टाइम में लेकिन बॉइल करनेformनेसे पह का मसाला चना next step is how to make perfect चपाती की चपाती बहुत ही अच्छी बने उसके लिए आपका डू बहुत अच्छा रेडी होना चाहिए उसके लिए प्लाटफॉर्म पे पहले एक कपड़ा बिछा ले ताकि आपका जो बर्तन है वो हिले नहीं डू रेडी करते वक्त तो आप आटा दालेंगे प्रात में उसके बाद थोड़ थोड़ा करके पानी डालेंगे बहुत जादा पानी आपने एक साथ नहीं आड करना है अदर्वाइस आटा बहुत ज़दा गिला हो जाएगा और चपाती बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी प्राती बहुत ही अच्छी बने इसके लिए हमें थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा थोड़ा होड़ा पानी भी साथ में ले सकते हैं आपने हाथ गिले करते हुए इसको अच्छे से गूनते हैं इसे गूनने के लिए आपको 10-15 मिनट लगाने की ज़रूत नहीं है जस्छ चार या पांच मिनट ही आप इस आई हुई चपातियां आपकी बहुत अच्छी बनेंगी हर एक चपाति आपको फूलती ही नजर आएगी अगर आपके पास टाइम है तो 10-15 मिनट आप इसको और रेस दे सकते हैं नहीं तो इम्मीजेटली भी चपातिया बनाना शुरू कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले तवा चढ़ा लेते हैं गरम करते हैं तवे को उसके बाद चपाति बेलना शुरू करते हैं आठे का बॉल आप कितना लेंगे वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की चपाती खाते हैं बहुत चोटी खाते हैं या बड़ी खाते हैं तो नॉर्मल जैसे तो आप practice करते रहेंगे daily यही काम जो आज आपको बहुत मुश्किल लगता है बहुत ही easy लखने लगेगा और आप भी बहुत गोल और बहुत अच्छी चपाती बनाना शुरू कर देंगे अब गरम हो जाए तो चपाती को उस पे डालेंगे और हलका white होने लगे एक साइड से तो उसे पलट देंगे और दूसरी साइड पर जब हलके brown dots आने लगे तो यही time होता है सिदा flame के उपर लेके जानेगे तो सिदा flame पर रखेंगे हम चपाती को और देखते ही देखते आपकी चपाती फूलने लगेगी दोनों तरफ से अच्छे से से शेक लेने के बाद उसे उतार लेंगे पूर्फेक्ट पूरी पूर्फेक्ट और क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है दो कप गेहूं का आटा और साथ ही लिया अच्छे से हम बाइंट कर लेंगे और उसके बाद में इसमें एड करूंगी वन फूर्फ कप के अराउंड मिल्क फूरासा दूद आड कर देने से पूरिया और भी अच्छी बनती है और अब थोड़ा पानी लेके हम इसको गूनना शुरू करेंगे पूरी के लिए जो डो हम रेडी करते हैं वो थोड़ा हाड होता है यानि कि बहुत ज़्यादा हाड भी नहीं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लेकिन चपाती के लिए जो हम डो रेडी करते हैं उससे थोड़ा सा हाड डो रेडी होता है साथ से आठ मिनट तक पूरा जोर लगाके आप इस आठे को गुंदें और उसके बाद दस मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख दें और उसके बाद जब आप निकालेंगे तो आठा काफी अच्छा हो चुका होगा तो पूरियां बनाने से कम से कम एक घंटा पहले आप आठा रेडी करके रख लें पूरियां बेलने से पहले जिस भी बरतन में आपने पूरियां फ्राइ करनी हैं उसमें तेल डाल के रखने ताकि तेल गरम हो जाए अच्छे से और पूरियां बेलना शुरू करें आप चाहें तो साथ-साथ पूरी बेल के तल सकते हैं या फिर काफी सारी पूरियां बना के भी साइट रख सकते हैं चोड़ा सा बॉल लिया है मैंने उसमें थोड़ा सा ओयल लगाया है और उसके बाद उसको बेलना शुरू करेंगे तारों तरफ से आपकी पूरी बिल्कुल इक्वल होने चाहिए कहीं से मोटी और कहीं से पतली नहीं होने चाहिए पूरी का साइज आप अपनी मड़ी से रख सकते हैं पूरी फ्राइ करने के लिए तेल अच्छे से गरम हो गया है इसे पलटते हुए दुनों साइड से ब्राउन करेंगे और गरमा गरम और फूली हुई पूरिया रेडी है I think आप सब भी इसी तरह की पूरिया खाना पसंद करते हैं पूरिया अगर खसा हो और फूली हुई हो तो बहुत ही स्वादिश लगती है Next step is how to make paneer at home Market में तो आपको paneer बहुत अच्छा मिल ही जाता है लेकिन घर पे भी आप सेम उसी तरह का paneer बना सकते हैं बहुत ही easily दूद लेना है आप जितना भी paneer बनाना चाहते हैं जैसे कि मैंने यहां पे 2 लिटर के राउंड दूद लिया है और यह दूद आपको मलाई के साथ ही लेना है जैसे ही दूद बॉइल हो जाए तो आप गैस बंद कर देंगे उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं white vinegar दो चमच डाले हैं मैंने पहले white vinegar कि बहुत ही easily इससे दूद फट जाता है एक-एक चमच करके आप vinegar डालते जाएं जब तक दूद फट नहीं जाता तो मैंने यहां पर टोटल 4 चमच white vinegar डाला था उसके बाद आप देख सकते हैं कि चैना बिलकुल अलग हो गया है उसके बाद मलमल का यानि की पतला सूती का कपड़ा लेंगे हम उसमें चान लेंगे इस पनीर को पानी इसका अलग कर लेंगे और पनीर अलग कर लेंगे आप चाहें तो सेम इसी तरह से दही या नीमबू डालके भी पनीर बना सकते हैं प्रोसीजर सेम रहेगा दूद बॉयल हो जाए तो गैस बंद कर देनी है उसके बार डालेंगे आप दही या फिर नीमबू अब मैंने पनीर अलग कर लिया है उसके बार थंड़ा पानी लिया है एक बोल में पनीर बहुत सॉफ्ट बने उसके लिए डो-تिन मिनट तक थंड़े पानी में हम इसको डालके रखेंगे और उसके बाद एक परात ली है मैंने उसके उपर थाली रख दी है उल्टी करके उसपे रखा है हमने पनीर थाली उल्टी इसलिए की है ताकि जो पानी निकलेगा इसमें से वो सिधा परात में चला जाएगा उसके उपर एक और प्लेट रखी है और उसके उपर मैंने रख दिया है चकला पनीर को प्रेस करने के लिए आपको weight देना है तो कोई भी weight दे सकते हैं आप चाहें तो किसी कंटेनर में पानी फिल करके वो भी उसके उपर रख सकते हैं तो एक देट घंटे में आपका पनीर रेडी हो जाएगा और उसके बाद आप सारी चीज़ें हटा दें बहुत ही soft और market जैसा पनीर आपके पास तयार है कपड़े में डालने के बाद immediately अगर आप ठंडे पानी में नहीं डालते हैं तो आपका पनीर definitely hard ही बनेगा और अगर आप weight रखने के बाद भूल जाते हैं यानि कि आप बहुत घंटों तक उसके उपर weight रखे रखते हैं तो भी उसका सारा juice निकल जाता है और पनीर hard बनता है लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो पनीर बहुत ही soft बनेगा और अगर आप इसी तरह से पनीर को at least one week तक fresh रखना चाते हैं तो किसी container में थोड़ा सा पानी डालें और उसमें पनीर को डाल के ढखकर फ्रिज में रख दें इससे आपका पनीर fresh रहेगा next thing is how to boil eggs जिस भी बरतन में आपको egg boil करने हैं उसमें थोड़ा सा पानी लेंगे और पानी इतना लेंगे कि अंडे पूरे उसमें डूब जाएं high flame पे हम पानी के boil होने का weight करेंगे और जब पानी boil होने लगे तो इस condition में हम फिर flame low कर देंगे और 7-8 मिनट तक ऐसे ही इसे boil होने देंगे अगर आप बहुत hard boil egg खाना चाते हैं जिसमें कि योग का outer part बहुत black हो जाता है तो उसके लिए आपको 10-12 मिनट लगेंगे लेकिन medium boil egg 7-8 मिनट में ready हो जाते हैं और इन एग्स को low flame पे boil होते हुए 7-8 मिनट हो चुके हैं तो अब इनको मैं थंडे पानी में निकाल लूँगी ठंडे पानी में इसलिए ताकि ये easily peel हो सकें ये वो eggs हैं जिनको kitchen के platform पे मैंने रखा हुआ था यानि कि ये room temperature पे ही थे फ्रिज में नहीं थे अगर ये फ्रिज में होते इनको boil होने में 2-3 मिनट और लगते हैं कई लोग eggs को boil करते हुए उसमें salt डाल देते हैं ताकि वो फूटे नहीं या फिर उनका peel अच्छे से निकल जाए लेकिन अगर आप eggs को boil करते हुए उनको cover कर देते हैं तो obviously under food जाए लास्ट डिप is how to set curd in winters summers में तो दही easily set हो जाता है लेकिन कई लोग कहते हैं कि winters में दही set नहीं हो पाता है तो बहुत easily set हो जाता है winters में भी आप देखिए कैसे सबसे पहले आपने दूद को गरम करना है इतना गरम करना है कि आपकी finger अराम से उसमें dip हो जाए यानि कि वो सहन कर पाए तो उसके बाद उसको बर्तन में डाल देंगे जिस बर्तन में भी आपने दहीं set करना है लेकिन उसकी नीचे मैंने base रखा है कोई भी towel या कोई भी मो पायश इसमें बनी रहे सबसे पहले मैंने kitchen napkin लिया है उसके बाद में टाल लिये हैं दो आप चाहें तो कोई भी blanket रख सकते हैं जिससे कि इसमें heat बनी रहे और आपका दहीं सुबा तक बिल्कुल set हो जाएगा अगर आप day time में curd set करना चाहते हैं बाहर धूप अच्छी न आदी है I hope आपको इस वीडियो अच्छी लगी होगी so मिलती हो आपसे नेक्स्ट वीडियो में till then bye take care and stay healthy